हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप? आज की वीडियो बहुत सारे बच्चों के एक रिक्वेस्ट पे है और रिक्वेस्ट ये है कि semester 3, देखिए मेरा मानना है कि जो पिछले दो साल से आप सभी स्टूडेंट की जो स्टडी चल रही है ना, कभी कोविड कभी लॉकडाउन, तो वो जो उसका इम्पैक्ट है वो अभी तक ख़त्म नहीं हुआ है। एजुकेशन जो पहले का एक सिस्टम होता था कि भैया अब ये करना ये करना है, बच्चे कहीं ना कहीं उससे डिस्कनेक्ट हो चुके हैं, जिसका नतीजा ये रहा कि हमारा एक income tax है जो कि है सेमेस्टर नंबर थ्री में, income tax का सब्जेक्ट है सेमेस्टर नंबर थ्री में। और सर इस सब्जेक्ट की सबसे मैं बोलूं एक बात कि ये हर साल एवरी ईयर चेंज हो जाता है, ये एवरी ईयर चेंज हो जाता है, ठीक है ना। और चेंज क्या होता है, कुछ ना कुछ थोड़ी बहुत चेंजेस, हंड्रेड परसेंट कभी चेंज नहीं होता। अब <coughs> बच्चों का क्या क्वेरी आ रहा है, बच्चों का क्या डाउट आ रहा है कि अब जो नए कोर्स हैं उसके अंदर income tax सेमेस्टर पांच में डाल दिया है, तो मैं income tax का जो बैच है वो सेमेस्टर पांच में बिल्कुल जीरो से स्टार्ट करने वाला हूं। और जो तीन में ईआर था वो बच्चे पहुंच चुके हैं सेमेस्टर फाइव में, और सेमेस्टर फाइव के बाद तो वो एक सब्जेक्ट में भी फेल होंगे तो वो फेल ही हो जाएंगे। तो सबसे बड़ी टेंशन ज़्यादा बच्चों को ये आ रही है कि यार मैं सेमेस्टर फाइव में चला जाऊंगा, अगर मैंने income tax को बैकलॉग को क्लियर नहीं किया तो हमारे लिए बहुत प्रॉब्लम हो जाएगी। तो बहुत बच्चों का क्वेरी आ रहा है कि सर हमारा ना income tax बता दो, income tax. तो देखो यूट्यूब पे पुरानी वीडियो डली हुई है, उसको तो आप देख ही सकते हो। प्लस जो income tax में, क्योंकि अभी मेरा सारा का सारा फोकस सेमेस्टर टू के ऊपर, अभी एग्जाम है इनका सेवनटीन को, तो उसके ऊपर मेरा फोकस रहे सारा का सारा। आप वीडियो भी देख रहे होगे, उसी से रिलेटेड डल भी रही है यूट्यूब के ऊपर, है ना। तो सेमेस्टर income tax में यानी इनफैक्ट आपके पांच यूनिट है। Unit number one, sir unit number one में क्या है हमारा बेसिक कॉन्सेप्ट, और दूसरा है रेजिडेंशियल स्टेटस। ये जो यूनिट है basic concept plus residential status, sir इसके अंदर कोई चेंज नहीं है। मैं लिखता जाऊंगा, आपको थोड़ा हेल्प मिल जाएगा जो बच्चे सेल्फ स्टडी कर रहे हैं। यूनिट नंबर जो हमारा टू है, that is house property और एक सैलरी। इस यूनिट के अंदर लिटिल बिट चेंजेस है, लिटिल बिट ने बहुत ज्यादा चेंज है इसमें, और स्पेशली सैलरी के अंदर चेंजेस हो जाएँगे, क्योंकि न्यू रिजिम और ओल्ड रिजिम तो फर्क नहीं पड़ा, बट न्यू रिजिम के अंदर सात लाख रुपए तक एग्जेम्प्ट करा हुआ है, जो कि पहले पाँच लाख रुपए तक एग्जेम्प्ट था, बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट। तो इसमें चेंजेस है, तो एक तो आपको इसको जो चेंजेस है उसके अकॉर्डिंग पढ़ना चाहिए। Unit number three that is आपका कैपिटल गेन और हाउस प्रॉपर्टी, एक है पीजीबीपी। पीजीबीपी का तो एक अलग ही यूनिट है, बट मैं इसके अंदर कवर कर रहा हूं। ये जो यूनिट लिख रहा हूं ना मैं, अब मुझे थोड़ा सा ऐसा लग रहा है कि इस यूनिट में से आगे पीछे हो सकता है, बट जिस जिसमें चेंज है मैं मेनली आपको वो बताना चाह रहा हूं। इसके अंदर भी चेंजेस है, इसमें चेंजेस पीजीबीपी में आ गया है, ठीक है। अगले पे चलें, इसके बाद हमारा चैप्टर बचता है अदर सोर्स। अदर सोर्स के बाद सेटअप कैरी फॉरवर्ड, इसके बाद आपका क्लबिंग, ठीक है ना। ये जो टॉपिक्स है मैं बताता जा रहा हूं, इसमें नो चेंज, कोई चेंज नहीं है। फिर इसके बाद एक चैप्टर है हमारा एग्रीकल्चर, एग्रीकल्चर भी इसी में रख देते हैं जिसके अंदर चेंजेस नहीं है, ठीक है ना। इसके बाद बात करते हैं हम डिडक्शन, इसमें चेंजेस है थोड़ा सा। तो बेसिकली जब लॉ में कुछ बदलता है उसको हम कहते हैं अमेंडमेंट आ जाना। तो कुछ चीजों में चेंजेस है और कुछ में नहीं है। तो मैं उन बच्चों को यही एडवाइस करना चाहूंगा कि जिसके अंदर चेंजेस नहीं है उनको तो आप बेझिझक कर लें पहले तैयारी। जिसमें चेंजेस है इसके लिए मैं लाइव क्लास के अंदर आऊंगा और चेंजेस को कंपैरिजन करके, हाँ जैसे सैलरी में चेंजेस है तो मैं पूरी सैलरी तो नहीं, सैलरी में क्या पोर्शन चेंज हुआ उसको कंपेयर करके, स्लैब रेट को चेंज करके सारी चीजें मैं लाइव क्लास के अंदर ले लूंगा। और ये क्लासेस मैं लूंगा वीकेंड के अंदर, वो मैं अनाउंसमेंट कर दूंगा। तो जो बच्चे कोर्स के अंदर एनरोल होना चाहते हैं, देखिए आपका पूरे साल का सवाल है, तो उसका मैंने कहा कि भैया उनके कोर्स का क्या प्राइस रखेंगे जो पहले ही प्राइस था। तो जो बच्चे लाइव क्लास में एनरोल होना चाहते हैं वो 500 का है। और मैं अगेन कह दूं 500 का जो ये कोर्स है सारी डिटेल डिस्क्रिप्शन में है, नंबर किससे बात करना है, सेल्स एग्जीक्यूटिव का नंबर गिवन है।
मैं अगेन कहूँगा, जितने भी ये चैप्टर्स हैं वो सारे चैप्टर्स ऑलरेडी यूट्यूब के ऊपर डाले हुए हैं और एप्लीकेशन में भी यही चैप्टर्स आपको मिलने वाले हैं। बस कुछ एक पार्ट थ्योरी के रिवीजन वीडियो और मेन डिफरेंस क्या रहता है सर, एक सिस्टमेटिक आपको मिल जाएगा। यूट्यूब पे आपको ढूंढना पड़ेगा। कई बार क्या होता है प्लेलिस्ट इधर हो गया उधर हो गया, क्योंकि मैं डेली चार से पांच वीडियो डालता हूं तो उसमें थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। एप्लीकेशन पे आपको एक सिस्टमेटिक मिल गया, वो चीजें रहेगा, ठीक है। मेरे लिए तो दोनों जगह आप स्टूडेंट हो, चाहे एप्लीकेशन पे चाहे आपका यूट्यूब पे, तो मैं ये नहीं कह रहा कि आप लो। अमेंडमेंट क्लास जो है मैं वो एप्लीकेशन पे करवा दूंगा और यूट्यूब पे जैसे जैसे मुझे टाइम मिलेगा मैं डाल दूंगा। इसके पीछे रीजंस है, मैं आपको शुरू से ही income tax पढ़ाना चाह रहा था क्योंकि इस बार बैच ही नहीं है income tax का, सिर्फ जिसके बच्चों की ईआर आई हुई है सिर्फ वो बच्चे पढ़ेंगे। बैच बनना है मेरा सेमेस्टर पांच जो कि आएगा नेक्स्ट मई के अंदर, अभी नहीं, नेक्स्ट मई में, क्योंकि एनईपी वाले बच्चे आएंगे उसके अंदर, ठीक है ना। एफएम में आप पढ़ ही रहे हो मुझसे, तो एफएम की मैं यूट्यूब पे भी धीरे धीरे डाल रहा हूं। बाकी एप्लीकेशन पे एफएम में एक यूनिट लगभग लगभग खत्म होने वाला है जिसकी मैं क्लासेस एमडब्ल्यूएफ में ले रहा हूं, तो उसमें आपका फैसला है कि आपको कैसे करना है। मैं सिर्फ और सिर्फ income tax, आप इस बात का ध्यान रखिए, पांचवा सेमेस्टर बहुत ही क्रूशियल है आपके लिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि एक सब्जेक्ट में भी आप ईआर नहीं ला सकते, नहीं तो आपका सारा प्लानिंग खत्म हो जाएगा। क्योंकि मैं जानता हूं बहुत सारे बच्चों की प्लानिंग होती है कि हम आईपीएस की तैयारी करेंगे या आईएएस की तैयारी करेंगे या फिर सीजीएल की तैयारी करेंगे या फिर एमबीए की तैयारी करेंगे या फिर सीए डायरेक्ट एंट्री लेंगे। अब तो सीए के अंदर भी कोर्स बहुत ज्यादा, मतलब टाइम थोड़ा सा रिड्यूस कर दिया गया। तो बहुत सारे बच्चों के माइंड में ना एक सिनेरियो बना होता है, वो सारा का सारा प्लानिंग एक बार खराब हो जाता है ना तो कहीं डिस्ट्रैक्ट ना हो जाए, हमारा करियर खराब ना हो जाए। इसलिए मैं कहना चाहता हूं कि आप इसको अभी से डेली पढ़ने लग जाइए, थोड़ा थोड़ा एक एक घंटा आधा आधा घंटा निकाल के पढ़िए। अमेंडमेंट मैं एप्लीकेशन पे अब धीरे धीरे मैं अपलोड करने लगूंगा income tax का क्या अमेंडमेंट है, क्योंकि वो सारे चेंजेस के मुझे नोट्स बनाने पड़ेंगे। और जो <coughs> income tax का हमारा टेन ईयर है, उस टेन ईयर के अंदर मैं कोशिश करूंगा कि सारे के सारे, क्योंकि income tax का ना न्यू प्रिंट होना सारा, वो भी मेरे हिसाब से मैं अभी बात करूंगा पब्लिशर से, तो वो भी होगा, कैसे होगा नहीं होगा, वो सारी चीजें हम देखेंगे, उसके ऊपर बात होगी। फिलहाल मैं एक आपके लिए ये अनाउंसमेंट कर रहा हूं कि अमेंडमेंट जो चेंजेस आया है उस चेंजेस को मैं जरूर करवाऊंगा। तो so don't waste your time, don't, आप जाके स्टार्ट कर दीजिए पढ़ाई। जो चैप्टर चेंज नहीं हुए एटलीस्ट आप वो तो पढ़ ही सकते हैं, अभी से नोट्स वगैरह बना लीजिए प्रॉपर तरीके से। तो मिलते हैं इसी तरीके से नेक्स्ट इंफॉर्मेशन वीडियो से। अगर आपको लगता है इस वीडियो से आपको थोड़ा सा भी वैल्यू मिला है, आपको बेनिफिट मिला है, गाइडेंस मिला है, तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, दोस्तों के साथ शेयर करिए। मिलते हैं हम इसी तरीके से नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, take care, bye bye.